नमस्कार, मैं हूँ वंदना पांडे और आप देख रहे हैं K News India और बात करेंगे बजट सत्र की। राजधानी Lucknow से आपको खबर बताएंगे, जहां पर यूपी विधानसभा सत्र का आज तीसरा दिन है और आज तीसरे दिन की कार्रवाई होनी है और 11 बजे ये कार्रवाई जो सदन की है वो शुरू होगी और विधान परिषद की कार्रवाई होगी, विधानसभा की कार्रवाई होगी और इसके साथ ही राज्यपाल के अभिभाषण पर चर्चा भी की जाएगी। तो योगी सरकार कल विधानसभा में पेश बजट करेगी और पूर्ण बजट कल पेश होगा और यूपी विधानसभा की कार्रवाई आज होगी और इसके साथ ही बजट सत्र का आज तीसरा दिन है और दूसरे कार्यकाल का ये पूर्ण बजट कल प्रस्तुत किया जाएगा। तो वित्त मंत्री सुरेश खन्ना विधानसभा में बजट पेश करेंगे और अब तक का सबसे बड़ा बजट पेश किया जाएगा और यूपी का बजट छह लाख के करोड़ के करीब बताया जा रहा है और इसके साथ ही नई योजनाओं पर भी प्रदेश सरकार का ध्यान रहेगा। नई योजनाओं को शुरू करने के लिए बजट में प्रावधान भी होगा। तो किसानों को सिंचाई के लिए मुफ्त बिजली का भी प्रावधान किया गया है और मेधावी छात्रों को मुफ्त स्कूटी देने का भी प्रावधान होगा। तो दूसरे कार्यकाल का ये पहला पूर्ण बजट होगा और इसके साथ ही 60 साल से अधिक उम्र की महिलाओं को भी मुफ्त परिवहन की सुविधा प्रदान की जाएगी और इन सभी योजनाओं के लिए बजट में प्रावधान भी किया जाएगा। तो आज बजट सत्र का तीसरा दिन है और विधानसभा से मोहम्मद सफ़ी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मोहम्मद सफ़ी, आज बजट सत्र का तीसरा दिन है और आज भी हंगामे के आसार बताए जा रहे हैं।
बिल्कुल देखिए, आज बजट का तीसरा दिन है। फिलहाल दो दिन तो हंगामे के बीच दौर गए चले गए, क्योंकि पहला दिन तो समाजवादी पार्टी ने हंगामे के साथ ही शुरुआत किया था और दूसरे दिन वाद विवाद के बीच में रहा, क्योंकि अखिलेश यादव प्रतिपक्ष में बैठे हुए हैं, अखिलेश यादव सामने हैं योगी आदित्यनाथ के। इस बार कहीं ना कहीं जो प्रतिपक्ष के रूप में अखिलेश यादव सामने बैठे हुए हैं और उसके सामने जो यूपी के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, तो कल तीखी बहस भी देखने को मिली है। फिलहाल आज तीसरा दिन है और आज कहीं ना कहीं जो कई बातें सामने आएंगी, कई बातें अहम हो सकती हैं। और बात करें अगर हम तो 11 बजे से इसकी कार्रवाई शुरू हो जाएगी और राज्यपाल के अभिभाषण के बाद ये कार्रवाई शुरू होगी। जी
मोहम्मद सफ़ी, कल पूर्ण बजट पेश होना है और इसके साथ ही सारी तैयारियां भी कर ली गई हैं, तो क्या कुछ अपडेट आपको मिल पा रही है और अभी तक क्या माहौल देखा जा रहा है विधानसभा के बाहर?
देखिए, विधानसभा के बाहर का अगर माहौल आपको दिखाना चाहें तो हम चाहेंगे अपने कैमरामैन से कि जो सुरक्षा व्यवस्था है वो आज बहुत टाइट कर दी गई है, क्योंकि आज तीसरा दिन है तो कहीं ना कहीं एक बार फिर हंगामा होने के आसार नजर आ रहे हैं, जिसके चलतन जो पुलिस फोर्स है वो आज बढ़ा दी गई है। हम आपको तस्वीरों में दिखा दें कि जो वो यहाँ पर आज बढ़ चुकी है। प्रशासन भी आज पूरी तरीके से सख्त है। जो रोड है एक तरफ की पूरी तरीके से सन्नाटा दिख रहा है। फिलहाल अभी 11 बजे से जो सत्र है उसकी शुरुआत होगी और जिसकी तैयारी प्रशासन ने भी कर रखी। लेकिन अगर बजट की बात करें तो इस बार जो यूपी का बजट है वो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा होने वाला है, क्योंकि सिक्स पॉइंट टेन लाख करोड़ रुपए के करीब ये बजट होने वाला है। और इस बार यूपी की जो सरकार है महिलाओं के लिए खास तौर पर ये बजट पेश करने वाली है, वो चाहे बुजुर्ग हो और चाहे आ, महिला हो, सभी के लिए ये बजट एक खास होने वाला है। फिलहाल जिस तरीके से सदन की शुरुआत कल होने वाली है और जिस तरीके से दो दिन सदन चला है और आज जिस तरीके से 11 बजे से शुरुआत होगी, कुछ अहम बातें सामने जरूर आ सकती हैं। जी
सफ़ी, जिस तरह से अब अगर बात करें विधानसभा के अंदर की बात करें तो शिवपाल यादव और अखिलेश यादव में पहले से ही तलखी देखी जा रही थी। तो जब शिवपाल यादव और अखिलेश यादव के आसपास की सीटें थी तो उनमें नाराजगी भी दिखाई दी थी। तो आज शिवपाल यादव अपनी नई विधानसभा सीट में नई सीट के लिए मांग भी क्या कर सकते हैं?
देखिए, बिल्कुल आपको बता दें कि शिवपाल की जो नाराजगी है वो कहीं ना कहीं अब जग जाहिर हो चुकी है, क्योंकि अब अब वो नजर आने लगी है। और शिवपाल ने खुद ये लिख कर दिया हुआ है कि जहां पर बैठते हैं समाजवादी पार्टी के लोग, मैं वहां नहीं बैठना चाहता हूं, मेरी सीट बदली जाए। तो कहीं ना कहीं आज उस पर भी निर्णय हो सकता है, क्योंकि उन्होंने सीट बदलने के लिए कह दिया है। क्योंकि जिस तरीके से विधानसभा के अंदर हंगामा हुआ था और शिवपाल बिल्कुल खामोश थे, किसी तरह की कोई प्रक्रिया भी नहीं दी गई थी। खामोशी की अगर बात करें तो ओम प्रकाश राजभर भी खामोश थे, वो भी कुछ बोलते नजर नहीं आए। सिर्फ समाजवादी पार्टी के जो विधायक नेता थे वो सिर्फ हंगामा करते नजर आए। तो कहीं ना कहीं शिवपाल की जो स्ट्रेटेजी है वो बिल्कुल अलग नजर आ रही है और अलग दिख रही है। साफ तौर से बता दें कि शिवपाल यादव ने ये मांग किया है कि मेरी सीट वहां से बदल के अलग कर दी जाए। जी
हाँ बिल्कुल सफ़ी, जिस तरह से शिवपाल यादव ने अपनी नाराजगी जताई है, इससे पहले भी आजम खान ने भी अपनी नाराजगी जताई थी, वो सिर्फ शपथ लेकर के विधानसभा की और वहां से चले गए, तो ये भी नाराजगी आजम खान ने भी अपनी प्रस्तुत की थी, सामने दिखाई थी कि वो भी अभी सपा के मुखिया जो हैं उनसे नाराज हैं।
अब बिल्कुल देखिए, समाजवादी पार्टी के मुखिया नाराज हैं, इस बात का तो अभी कोई सामने नजर नहीं आ रहा है, लेकिन शिवपाल यादव नाराज है ये जरूर दिख रहा है और ये जाहिर भी कर रहे हैं। अपने मुंह से कभी कहते नजर नहीं आए शिवपाल यादव कि मैं नाराज हूं या मैं नाराजगी जाहिर कर रहा हूं, लेकिन जिस तरीके से वो प्रतिक्रिया देते हैं, जिस तरीके से वो सामने पेश आते हैं, बिल्कुल नाराजगी साफ नजर आ रही है। और अब जब उन्होंने लिख कर दे दिया है कि जहां पर समाजवादी पार्टी के लोग बैठे हुए हैं वहां से मेरी सीट बदल दी जाए, तो अब ये खुले तरीके से उन्होंने नाराजगी जाहिर कर दी है। और देखिए, अगर नाराजगी की बात करें तो कल आजम खान भी आए थे, बहुत देर आजम खान रहे, लेकिन उन्होंने किसी तरह का कोई हिस्सा नहीं लिया है। आजम खान ने अपने दारुल शफा वाले घर घर पर मौजूद रहे, कल उन्होंने मीडिया से कई बात की और कई अहम सामने बातें रखी। जब उनके कई सवाल किए गए कि क्या आप किसी पार्टी में जा सकते हैं, उन्होंने कहा अभी कोई ऐसी पार्टी नहीं है जो मुझे बुला ले, फिलहाल अभी मैं जिस जहाज पर सवार हूं उसी पर ठीक हूं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि जब आजम खान से सवाल किया गया कि आप सदन में मौजूद रहेंगे, तो उन्होंने साफ तौर से कहा कि मैं अपनी जनता के बीच रहूंगा और जनता के बीच रहकर उनका काम करूंगा। तो कहीं ना कहीं उन्होंने भी विधानसभा में हिस्सा लेने से मना कर दिया, लेकिन साफ तौर से इनकार नहीं किया। लेकिन जो इशारे सामने नजर आ रहे हैं, वो जो नाराजगी नजर आ रही है, कह के खुल के कोई नहीं कह रहा है, लेकिन दिख जरूर रही है, चाहे वो शिवपाल यादव हो चाहे आजम खान हो। सबसे बड़ी बात यह कि अखिलेश यादव ने कोई भी पहल अभी नहीं की है, क्योंकि अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, सपा के मुखिया हैं। कहीं ना कहीं उनको भी आजम खान के आगे बढ़ चढ़कर उनका हाथ पकड़कर लाना चाहिए था, उनसे मुलाकात करनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा कुछ नज़ारा देखने को नहीं मिला। ना ही शिवपाल से उठकर मुलाकात की है अखिलेश यादव ने, ना ही आजम खान से कोई ऐसी मुलाकात की। लेकिन आजम खान ने मुलायम सिंह यादव के लिए जरूर कहा है कि वो बड़े नेता हैं और बड़े रहेंगे, लेकिन अखिलेश यादव के लिए किसी तरह की कोई टिप्पणी करते नजर नहीं आए। तो कहीं ना कहीं दो जो बड़े नेता हैं, दो जो दिग्गज नेता हैं, फिलहाल अगर शिवपाल यादव की बात करें तो वो अपनी पार्टी पहले ही बना चुके हैं, प्रसपा, और उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं, लेकिन वो समाजवादी पार्टी से लड़े और जीते, क्योंकि अगर कहा जाए तो समाजवादी पार्टी के वो विधायक हैं। लेकिन आजम खान आज भी बड़े नेता हैं और हमेशा बड़े नेता कहलाएंगे। उन्होंने ये बात कल कही भी कि 40 साल से मैं इस इस पार्टी में हूं, वो 40 साल से मैं सेवा कर रहा हूं। तो कहीं ना कहीं जो दर्द था वो बयां हो रहा था, लेकिन खुलकर नहीं कह पा रहे। तो जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के दो बड़े नेता नाराज चल रहे हैं और अखिलेश यादव इस पर कोई भी टिप्पणी नहीं कर रहे, अखिलेश यादव किसी तरह की कोई बात नहीं कर रहे, मुलाकात की अभी कोई तस्वीरें ऐसी सामने नहीं आई हैं कि कई घंटों बात हुई हो, जो नाराजगी है वो दूर की जाए। तो कहीं ना कहीं जो स्ट्रेटेजी है समाजवादी पार्टी की या अखिलेश यादव की, वो समझ से बाहर है। जी
बिल्कुल सफ़ी, जिस तरह से नाराजगी सामने आई थी और दोनों के बीच तल्ख टिप्पणियां भी देखी गई थी। और कल की अगर बात करें, बजट सत्र के दूसरे दिन की अगर बात करें तो कल लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के भी अखिलेश यादव ने नेता सदन पर आरोप लगाए थे और खुलकर सवाल भी किया था, तो नेता सदन ने भी संयम पूर्ण तरीके से उनका जवाब भी दिया था। तो क्या आज भी अखिलेश यादव कुछ नए मुद्दों को उठा सकते हैं?
देखिए, अखिलेश यादव का फंडा बिल्कुल साफ है। उनका साफ तौर से कहना है रोजी रोजगार महिला सुरक्षा, इसको लेकर वो चल रहे हैं। जिस तरीके से भ्रष्टाचार किया जा रहा है, क्योंकि कल अगर बात करें हम तो एक बड़े भ्रष्टाचार का खुलासा कहीं ना कहीं जो अखिलेश यादव की पार्टी है, समाजवादी पार्टी के जो विधायक है रविदास मल्होत्रा, उनके द्वारा किया गया, लेकिन अभी तक कोई तथ्य सामने नहीं आया है। इसी पर लेकर कल बहस भी की गई थी, लेकिन फिलहाल आज फिर क्या खुलकर सामने आता है, कौन क्या सामने रखता है, ये बड़ी बात है। लेकिन अखिलेश यादव इस बार सामने बैठ गए हैं और अखिलेश यादव पूरी तरीके से अपनी पार्टी के साथ तैयार होकर आते हैं रोज कि किस मुद्दों पर बात करनी है, और उनके मुद्दे देखिए बिल्कुल खुले हुए हैं। अखिलेश यादव ने अपने मुद्दे साफ कर दिए हैं कि महंगाई, बेरोजगारी, बिजली और जिस तरीके से जो व्यवस्था चल रही है, जो भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, बलात्कार बढ़ रहा है, उसको लेकर सरकार को घेरने की बात कर रही है और सरकार भी उस पर पूरी तैयार होकर आई है और पूरी तैयारी करके आती है। क्योंकि अगर बात करें हम कल के सवाल जवाब में अगर देखेंगे तो कल जिस तरीके से अखिलेश यादव ने सवाल किया था तो उसका योगी आदित्यनाथ ने, जो Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री है, उन्होंने बहुत ही आसानी से उसके सवाल के जवाब भी दिए थे, उसको डिफेंड भी किया था। तो जिस तरीके से जो ये कार्रवाई सदन में चल रही है, जिस तरीके से विधानसभा में जो बैठक चल रही है, तो ये अभी तो सवाल जवाब में आज का दिन भी कहीं ना कहीं जाने वाला है और कल बजट पेश किया जाएगा। और इस बार का अगर बजट की बात करें तो इस बार का बजट बहुत खास और बड़ा माना जा रहा है, क्योंकि सिक्स, सिक्स पॉइंट तीन टेन लाख करोड़ रुपए एक बड़े अमाउंट से लेकर ये बजट किया जाएगा और महिलाओं को आगे रखा जाएगा। स्कूटी देने की बात चल रही है, 60 साल की जो महिलाएं हैं उनको फ्री जो यात्रा है उसमें बजट में शामिल किया जाएगा। तो कई ऐसे मुद्दे हैं, कहीं ना कहीं जो महंगाई है उस पर भी कंट्रोल किया जाएगा, कुछ छूट भी दे सकते हैं। जिस तरीके से जो सामने नजर आ रहा है, कल कहीं ना कहीं छूट देने की बात भी सामने आ सकती है। लेकिन आज क्या कुछ खास रहेगा, आज किस तरीके से वाद विवाद चलेगा, आज किस तरीके से सदन चलेगा, आज किस तरीके से उसमें कार्रवाई होगी, ये जरूर देखने वाला होगा। क्योंकि ए, पहला दिन हंगामे के बीच गुजरा है, दूसरा दिन वाद विवाद में गुजरा है और आज तीसरा दिन है। अब तीसरा दिन देखना होगा किस तरीके से विधानसभा की जो कार्रवाई, जो बैठक है वो गुजरती है। जी
मोहम्मद सफ़ी, आप विधानसभा के बाहर हैं और विधानसभा के बाहर आप खड़े हैं, तो अभी तक कौन-कौन से विधायक पहुंचे हैं विधानसभा में, किनका आवाजाही लगी हुई है विधानसभा के बाहर और अंदर?
देखिए, अभी तक कोई भी विधायक और नेता विधानसभा नहीं पहुंचा हुआ। हम आपको बिल्कुल साफ तौर से चाहेंगे अपने कैमरामैन सुरेश से कि वो आपको तस्वीरें दिखा दें कि बिल्कुल अभी सन्नाटा है यहाँ पर, क्योंकि 11 बजे से सदन की शुरुआत होगी और 11, क्योंकि कल 11 बजे तक स्थगित कर दी गई थी, तो अभी तक देख सकते हैं बिल्कुल सन्नाटा है, कोई भी अभी नहीं आया है यहाँ पर। धीरे-धीरे लोगों का आना शुरू हो जाएगा क्योंकि अभी काफ़ी टाइम है और 11 बजे से जब कार्रवाई शुरू होगी तो 11 बजे से पहले ही लोग आना शुरू हो जाते हैं और लगभग 11:30 से 12 बजे तक लोग आते रहते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं 11 बजे जब शुरुआत होती तो कुछ देर हो जाती है, जिसके चलते जो विधायक हैं, नेता हैं, वो आते रहते हैं। फिलहाल अभी कोई भी अगर बात करें हम किसी भी पार्टी का कोई भी नेता और विधायक अभी तक विधानसभा नहीं पहुंचा है। जी।
बिल्कुल मोहम्मद सफ़ी, आज जो कि बजट का तीसरा दिन है और बेहद ही अहम बताया जा रहा है ये बजट, पूरी जानकारी देने के लिए आपका शुक्रिया। तो यहाँ पर लगातार तस्वीरें जो हैं वो विधानसभा से दिखा रहे हैं, जहाँ पर आज बजट का तीसरा दिन है और पहला बजट, पूर्ण बजट पेश किया जाएगा कल और राज्यपाल के अभिभाषण पर आज चर्चा की जाएगी। और इसके साथ ही आज तीसरा दिन है बजट सत्र का और इसके साथ ही कई अहम जो सवाल हैं विपक्ष के द्वारा लगातार उठाए जा रहे हैं और बहुत ही संयमपूर्ण तरीके से भी देखा गया कि नेता सदन ने विपक्ष की ओर से उठाए गए सवालों का जवाब भी दिया था और इसके साथ ही आज भी कुछ नए मुद्दों को उठा करके नेता प्रतिपक्ष सामने रखेंगे और इसके साथ ही दूसरे कार्यकाल का पहला पूर्ण बजट कल पेश होगा है और इसके साथ ही पूरी तैयारियां भी कर ली गई हैं। वित्त मंत्री सुरेश खन्ना विधानसभा में ये पूर्ण बजट को पेश करेंगे और काफी बड़ा है, काफी अहम ये बजट बताया जा रहा है और अब तक का सबसे बड़ा बजट पेश किया जाना है। तो पूरी तैयारियां कर ली गई हैं विधानसभा में और बजट जो है छह लाख करोड़ के करीब पेश हो सकता है और इसके साथ ही नई योजनाओं पर भी प्रदेश सरकार का अब ध्यान रहेगा और महिलाओं को लेकर के खास तौर पर महिला जो यूपी सरकार है वो आगे अग्रसर है और नई योजनाओं को शुरू करने के लिए, नई पहल शुरू करने के लिए योगी सरकार आगे है और इसके साथ ही किसानों को सिंचाई के लिए भी कोई परेशानी ना हो, इसके लिए भी पूर्ण बजट में इसको शामिल किया गया है और छात्राओं को भी इसमें शामिल किया गया है।